ट्वेंटी फाइव है, सिक्स है, ठीक है। सबसे पहला जवाब आ रहा है, बहुत अच्छे अशोक जी, वेरी गुड, कोशिश करिए। ट्वेंटी टू नंबर है आज, ठीक है। ठीक है, कमेंट आ रहा Shalini Mishra ji, okay. Live number twenty two, D L E D यानी diploma in elementary education, F I R S T first semester. Topic है प्रतिशत। आपका ये नया चैप्टर है, आज चलेगा। चैप्टर नंबर है सातवां, यानी आपका सातवां अध्याय चलेगा। लेकिन सातवां अध्याय से पहले इसमें विभाज्यता नियम भी पढ़ना था, लेकिन विभाज्यता नियम अभी हम नहीं पढ़ा रहे हैं फिलहाल। आप लोग पढ़ लेना, इसमें कुछ समझना है नहीं। हाँ, अध्याय सात, मैंने एक क्वेश्चन पूछा था ट्वेंटी फाइव परसेंट का मान कितना आएगा, तो इसका सबसे पहला जवाब जो दिया था उनका नाम है, मैं बोलूँगा पांडे जी, जो कि गलत बताए थे, मान सिंह, अमन, सोनी यादव। ठीक है, कुछ लोग सही बताए, कुछ लोग गलत बताए, कोशिश करते रहिए क्या जाता है। आइए हम बात करते हैं प्रतिशत की। तो क्या क्या पढ़ेंगे, पहले इधर टॉपिक भी दे देते हैं। आ, कुछ क्वेश्चन भी हम करेंगे, जैसे दो बटा पाँच को प्रतिशत में बदलिए। आप लोग इसका जवाब दीजिए, इधर साइड हम टॉपिक लिख देते हैं। मार्कर में थोड़ा सा इंक भरेंगे। देखिए एक बात और बता दें, ये क्लास डीएलएड वालों के लिए है, तो इसमें अगर कोई पीएचडी करने वाला आया है ना तो उसके लिए नहीं है, क्योंकि किसी भी टॉपिक में हम बहुत गहराई से नहीं घुसते हैं। मतलब जितना आपके काम का है हमारी कोशिश होती है उससे ज़्यादा ही बताते हैं। तो हमें सर बता रहे थे कि कुछ लोग व्हाट्सएप पे कोई है ऐसा गुरुजी जो बहुत डिस्कस कर रहे थे एक एक पॉइंट पॉइंट के बारे में मैथ में। तो ये डीएलएड वालों की क्लास है, btc में जितना है उतना ज़्यादा पढ़ा देंगे तो फिर गड़बड़ हो जाएगा यहाँ पे, ठीक है। अश्वनी कुमार, ठीक है अश्वनी, वेरी गुड। चलिए पता नहीं कहाँ से आ जाते हैं, क्या बताऊँ। आइए टू बटा फाइव को परसेंटेज में बदलिए। हाँ तो देखिए परसेंटेज में अगर कोई भी नंबर को बदलना है तो हमें उसको हंड्रेड से मल्टीपल करना होता है। क्या करना होता है, सौ से गुणा करना होता है। इसे हमें परसेंटेज में बदलना है, और अगर परसेंटेज का मान निकालना है यानी परसेंटेज हटाना है तो हमें सौ से भाग करना होता है। यानी पच्चीस को क्या करेंगे, सौ से भाग करेंगे। फाइनल में वन अपान फोर इसका आंसर आएगा।
ठीक है, और ये इसको काट दीजिए, इक्वल चालीस परसेंट आएगा। पांडे जी बिल्कुल सही है, आपका गलत नहीं है। टॉपिक क्या क्या है यहाँ पर, हम क्या क्या पढ़ेंगे पहले यहाँ पर देख लेते हैं। कल हमने प्रतिशत का अर्थ बताया था, प्रतिशत का अर्थ ये कल आप लोगों ने मतलब समझा था। आज हम समझेंगे प्रतिशत में बदलना और पढ़ेंगे प्रतिशत का मान, प्राप्तांक तथा गुणांक से प्रतिशत निकालना। ये कुछ टॉपिक हम डिटेल में पढ़ेंगे, तो हमारे साथ पूरा एंड तक बने रहिएगा, ठीक है। आकांक्षा जी बिल्कुल सही है, सपना राठौर जी, नेहा वर्मा, वेरी गुड, आप लोग कोशिश अच्छी कर रहे हैं। चलिए ठीक है, तो ये हो गया। सबसे पहले प्रतिशत का अर्थ मैं कल ही बता चुका हूं, आप सभी जान रहे हो। हम्म, आइए प्रतिशत में बदलना, एक बटा पाँच को प्रतिशत में बदलिए, जल्दी जल्दी से जवाब दीजिए। सोनी यादव, हाँ ठीक है, कमेंट आ रहा है, इधर थोड़ा सा लाइट कम लग रही मुझे, आ, तो ठीक है। चलिए आइए फटाफट आइए। दो बटा पाँच को परसेंटेज में बदलना है, वो तो मैं आपने कर लिया, निकाल लिया। प्रियांशी सिंह, अश्वनी, ठीक है, बहुत अच्छे। आ, मैं थोड़ा सा इसको मिटा देता हूँ इधर साइड में। हम्म, आइए देखिए वन अपान जो फाइव है ना, एक चीज यहाँ पे याद रखना है कि अगर परसेंटेज में बदलना है, परसेंटेज में बदलना है तो भैया सौ से गुणा कर देना है, और अगर परसेंटेज का मान निकालना है यानी परसेंटेज का चिन्ह हटाना है तो सौ से भाग कर देना है, ये याद रखना, ठीक है। रोशनी कुमारी, शिल्पा केसरवानी, मंजीत, बहुत अच्छा। इसको हंड्रेड से सिर्फ और सिर्फ परसेंटेज में बदलना है, में का मतलब इसको सौ से गुणा करना है, तो one upon five two hundred, पाँच से काट दीजिए, इक्वल आएगा ट्वेंटी। यहाँ पर परसेंटेज का चिन्ह जरूर लगाना, लेकिन एक चीज़ और याद रखना, अगर कहीं ऐसे क्वेश्चन दिया है, हम्म समझना, अगर ऐसे क्वेश्चन दिया है पाँच बटा चार परसेंटेज का मान बताइए, तो यहाँ पर देखिए परसेंटेज का मान है, यहाँ पर है को परसेंटेज में बदलिए, दोनों में अंतर है। यहाँ पर हम हंड्रेड से मल्टीपल कर रहे थे, यहाँ पे भाग करेंगे, तो पाँच बटा चार इसको हम क्या करेंगे, सौ से भाग करेंगे। ये समझ रहे हो कि नहीं इसको? इसके नीचे एक छिपा लेते हैं, ये तरीका आप जानते हो कि नहीं? फाइनल में पहली भिन्न लिख लेते हैं, इसको पलट देते हैं, वन अपान हंड्रेड काट देंगे, हाँ एक बटा अस्सी आएगा। ये पाँच बटा चार परसेंट का मान है एक बटा अस्सी। लेकिन इसमें कुछ लोग थोड़ा सा कंफ्यूज हो गए होंगे क्योंकि ये थोड़ा गंदा सा लग रहा है, कुछ अच्छा नहीं लग रहा है। अभी आगे अच्छा भी लगेगा। जैसे अगर मैं एक क्वेश्चन पूछा कि बताइए दो सौ प्रतिशत का मान, आप कहोगे ये किस चीज़ का है दो सौ प्रतिशत? नहीं, ये ऐसे ही दिया है अगर, तो कैसे करेंगे बताइए? दो सौ परसेंटेज का मान बताइए, कोई बताएगा एनीवन? सबसे पहला जवाब मान सिंह, अनामिका कुमारी, रोशनी, मंजीत। ठीक है, आइए। आप समझ रहे हो ना मैं क्या कहना चाहता हूँ? अगर परसेंटेज में बदलना है, यानी परसेंटेज का चिन्ह लगाना है मतलब, तो सौ से गुणा करना है। सबसे पहला जवाब इसमें जा रहा है, परसेंटेज का मान निकालना है, इसमें परसेंटेज का चिन्ह नहीं लगेगा। नेहा वर्मा जी याद रखिए, ठीक है, इन्होंने परसेंटेज का चिन्ह लगाया है। रोशनी कुमारी, अगर इसका मान निकालेंगे तो जो आंसर आएगा उसमें प्रतिशत का चिन्ह नहीं लगेगा, ये भी याद रखिए। भले आपने सही सही किया है, लेकिन अगर आपने आंसर में परसेंटेज का चिन्ह लगा दिया तो उत्तर गलत है, उत्तर गलत है। परसेंटेज का मान निकालना है, यानी हमें इसमें सौ से भाग करना है, कट जाएगा, दो आएगा, फाइनल में इसका दो आंसर आएगा, सिर्फ दो आएगा। परसेंटेज का चिन्ह लगाया तो गलत। और यहाँ पर भी परसेंटेज का मान निकालना था, यहाँ पे भी परसेंटेज का चिन्ह नहीं लगेगा। लेकिन ध्यान रहे, यहाँ पे एक चीज़ और फिर से समझ लीजिए, अगर ये क्वेश्चन है चार बटा पाँच को प्रतिशत में बदलिए, तो भैया यहाँ पर आंसर में चिन्ह लगाना परसेंटेज का मोस्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट है, समझ रहे हैं ना? जैसे फोर अपान फाइव परसेंटेज में बदलना है, मैंने कई बार बताया, अगर परसेंटेज का मान निकालना है तो सौ से भाग करेंगे, अगर परसेंटेज में बदलना है तो सौ से गुणा करेंगे।
पाँच दूना दस तो इक्वल अस्सी आया। यहाँ पर अगर परसेंटेज का चिन्ह न लगाए तो उत्तर गलत, उत्तर गलत यहाँ पर लगेगा। ये वैसे हो गया जैसे शादी के लिए बारात इकट्ठा हुई, दुल्हन भाग गई, समझ रहे हो? अगर परसेंटेज का चिन्ह ना लगाए हो तो ये बिल्कुल वैसे लगेगा, फिर आंसर का कोई मतलब नहीं, समझ रहे हो ना? हम्म, तो आपने क्या क्या सीखा? प्रतिशत में बदलना और प्रतिशत का मान, ये दोनों साथ ही में सीखा ना। आइए कुछ और भी इसमें से करते हैं। हाँ, इसको बोलते हैं भिन्न को परसेंट में बदलना, भिन्न को प्रतिशत में बदलना। फिजा खान समझ में आया? प्रियांशी सिंह, सभी को समझ में आया? चलिए, किसी को कोई डाउट कोई प्रॉब्लम तो बताइए। नहीं ना? आ, ये समझ गए आप लोग? ठीक है, तो बताइए चौदह बटे पच्चीस को परसेंटेज में बदलिए, आंसर बताइए इसका जल्दी से। ये क्वेश्चन नंबर टेन है मान लीजिए, आप लोग इसका आंसर बताएंगे तो ऐसे क्यू टेन और ऐसे कोष्ठक लगा के इधर आंसर, जल्दी करिए। देखिए कमेंट में ज़्यादा देखता हूँ तो ये गड़बड़ है, कमेंट ज़्यादा नहीं देखना चाहिए। नहीं, चौदह बटा पच्चीस को परसेंटेज में बदलना है। टॉपिक जल्दी जल्दी ख़त्म करना चाहिए, बहुत ज़्यादा क्वेश्चन नहीं करवाना चाहिए ना। क्यों भैया? आइए बता देता हूँ। छप्पन परसेंट आया है सबसे पहला जवाब नेहा मिश्रा का है, अनामिका का भी ठीक है, और अनुपम मौर्य ठीक है। चौदह बटा पच्चीस को परसेंटेज में बदलना है, यानी हमें क्या करना है, चौदह बटा पच्चीस को सौ से गुणा करना है। पच्चीस एक कम पच्चीस, पच्चीस चौका सौ और चौदह चौका छप्पन की परसेंटेज में बदलना था तो आंसर में परसेंटेज का चिन्ह लग जाएगा। ठीक है, कोई डाउट? शालिनी मिश्रा समझ में आ रहा है ना? हम्म, किसी को कोई डाउट नहीं ना? आगे बढ़े फिर हम लोग। चलिए आइए फटाफट आगे बढ़ते हैं। ये हो गया इतना, तो मुझे उम्मीद है कि आप लोग कर ले जाएंगे। हम्म, अच्छा इधर देखो फिर कर लोगे तो बताओ। जीरो पॉइंट वन फाइव को परसेंटेज में बदलिए, जल्दी बताइए क्वेश्चन नंबर अगला।
बताइए कितना आएगा? मैं बताता हूँ इसको। देखिए पूछना ही हरदम नहीं चाहिए, बताना भी चाहिए। तो थोड़ा सा मौका देता हूँ, बाकी तो मैं बताता ही हूँ। देखिए जितने भी नए साथी जुड़े हैं सभी दर्शक चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। बिल्कुल फ्री है यूट्यूब पे ये क्लास, सप्ताह में तीन दिन रेगुलर होती है, सोमवार, मंगलवार और बुधवार को। बाकी अगले तीन दिन रिवीजन होता है, आप रिवाइज कर सकते हैं जिनका छूटा उठा है। ठीक है, आइए। अश्विनी कुमार, अनामिका, सपना, फिजा खान। पहले तो ये पॉइंट में लगा है, जैसे किसी को अगर दो बीमारी लग गई, मान लीजिए उसके फीवर भी है हल्का और उसके कैंसर भी हुआ है, मतलब या मान लो कैंसर तो अलग चीज़ हो गया, मान लो फीवर भी है, उसको ऑपरेशन भी हुआ है, तो क्या किसकी किसकी दवाई खाएंगे बताइए? पहले ऑपरेशन की खाएंगे जिसमें बहुत बड़ा चीरा लगा है, या बुखार वाली खाएंगे? वैसे एक प्रकार देखा जाए तो जो सबसे बड़ी बीमारी है आदमी कोशिश पहले उसी की करेगा, छोटी मोटी जो है उसको थोड़ा बाद में वरीयता मिलती है ना। तो वैसे इसमें एक से अधिक बीमारी कुल मिला के है मान लीजिए, तो इसमें पहले से ऑलरेडी दशमलव लगा है, ठीक है, तो पहले हम दशमलव हटाएंगे, तो दो अंक पर दशमलव है तो ये हटेगा तो नीचे हंड्रेड से भाग हो जाएगा। अभी हमने परसेंटेज में बदलने के लिए कुछ नहीं किया है। परसेंटेज में बदलने के लिए चूंकि हमें हंड्रेड से गुणा करना होता है, हंड्रेड से मल्टीपल करना होता है, तो अब हम इसको हंड्रेड से मल्टीपल करेंगे परसेंटेज में बदलने के लिए। अब ये जीरो से जीरो कट गया, इक्वल पंद्रह परसेंट आया। समझ में आया? मुकेश पढ़ाई कर लीजिए, नहीं तो ब्लॉक कर दिया जाएगा। निवेदन है आपसे श्रद्धापूर्वक, विनम्रतापूर्वक। हाँ, कोई कहाँ से है तुम ठेका नहीं लिए हो, पढ़ लीजिए। अगला जीरो पॉइंट सेवन फाइव को परसेंटेज में बदलिए, जल्दी बताइए। ब्यूटीफुल गर्ल, नाम तो भाई आप लोगों का बड़ा अच्छा अच्छा है, बाकी काम कितना अच्छा है वो उत्तर में दिख रहा है। हाँ? आंसर नहीं बताएंगे ना, लजा जाते हैं आंसर बताने में, आंसर बताने में शर्मा जाते हैं। चैटिंग करने को देख लो तो फिर भगवान ही मालिक है, पढ़ाने का मन इधर ही चला जाए चैटिंग में। देखिए इसमें अगर दो अंक पर दशमलव लगा है, यहाँ से एक अनुमान लगा लीजिए तो उसका आंसर उतना ही आता है, ठीक है, जितना रहता है। बहुत अच्छे, very good very good very good. Sana, ठीक है साना, बहुत अच्छे। सना बोलेंगे वैसे, पता नहीं साना एक सना है, भगवान जाने अल्लाह जाने इनके। चलिए आइए देखिए, ये हो गया जीरो पॉइंट थ्री फाइव और जीरो को परसेंटेज में बदलिए, कितना आएगा? कोशिश करते रहिए फटाफट। फोर पॉइंट टू फाइव को परसेंटेज में बदलिए, जल्दी करिए। अरे कोशिश करने में क्या जाता है, लहरों से डर कर नौका पार नहीं होती और कोशिश करने वालों की कभी हार नहीं होती। तो कोशिश करते रहिए, है ना। चलिए तो भैया इनको अगर परसेंटेज में बदलेंगे, हमें सबको पता है इसमें अगर हंड्रेड से गुणा करेंगे तो ये सेवेंटी फाइव परसेंट आएगा। परसेंटेज में बदलने के लिए सभी को सिर्फ और सिर्फ सौ से गुणा करते हैं। हुँ? लास्ट में चाहे जितना जीरो लगा दीजिए, कोई मतलब नहीं। फाइनल में अगर इनको हम गुणा करेंगे तो दो जीरो में और आ जाएगा। तीन अंक पर पहले से दशमलव लगा है तो क्या होगा बताइए, जरा सोचिए, इसमें क्या आएगा भाई? कुछ कह रहे हैं पैंतीस आएगा, कुछ कह रहे हैं तीन सौ पचास आएगा, पता नहीं कितना। आइए इसको थोड़ा डिटेल में बता देता हूँ। पहले तो हम इसका दशमलव हटाएंगे, दशमलव हटाएंगे तो ये कुछ ऐसे बनेगा, तीन अंक पर दशमलव था। फिर सौ से गुणा करेंगे, दो जीरो से दो जीरो कट गया, हाँ, एक शून्य से एक शून्य ये कट गया, फाइनल में पैंतीस परसेंट आया। कितना आया? थर्टी फाइव परसेंट। देखिए जितने भी हमारे साथी जुड़े हैं दर्शक, वो क्लास को लाइक नहीं कर रहे हैं। अगर वो थोड़ा सा शेयर कर दें दिल लगा के ना, तो ये संख्या सौ के ऊपर हो जाए, और अगर हंड्रेड के ऊपर चली जाए ना, तो जो बची हुई थोड़ी सी मेहनत मैं नहीं कर रहा हूँ वो भी कर दूंगा। हाँ, पूरा हंड्रेड परसेंट आपको मिलेगा, लेकिन उसके लिए हंड्रेड बच्चे भी तो होने चाहिए। ठीक है, ये सबको पता है, इसको भी कर देते हैं। देखिए फोर पॉइंट टू फाइव, पहले इसमें से दशमलव हटाएंगे, जितने अंक पर दशमलव लगा है उतना जीरो लगा के नीचे क्या करेंगे, भाग कर देंगे। अगर आपको ये नहीं पता कैसे हुआ ना, तो आप pvrstudy का BASIC_MATH देखिए, BASIC_MATH बिल्कुल जीरो लेवल से, ठीक है, उसमें सब सिखाया जाता है। ये तो मैंने सिर्फ दशमलव हटाने के लिए सौ से भाग किया। अब चूंकि हमें परसेंटेज में बदलना था, तो परसेंटेज में बदलने के लिए सौ से गुणा करते हैं। ये लो हो गया, दो जीरो से दो जीरो कट गया, चार सौ पच्चीस परसेंट आया। क्यों भाई, सही है कि नहीं? अच्छा, कुछ लोगों के दिल में ये दर्द हो रहा होगा कि उतरवा उतरवा ही सही भाई है, गलत है, गलत ढकेले जा रहे हैं। आवा भैया देखा जाए, आवा ये आंसर गलत है कि सही है, आइए इसकी जांच करते हैं। अगर इसको पकड़ के हल करें तो ये आ जाना चाहिए, अगर ये आ जा रहा तो सही है, यानी बाप को पकड़ो तो बेटवा मिल जा, बेटवा को पकड़ो तो बाप, ये मैथ का नियम है। आइए चार सौ पच्चीस परसेंट, परसेंटेज का चिन्ह हटाया जाता है, यानी इसका अगर मान बोला जाए निकालिए तो भैया हो मैंने बताया है कि ऐसी स्थिति के लिए सौ से भाग करते हैं, हाँ करते हैं ना। तो यहाँ पर दो जीरो है तो यहाँ पर दो अंक पर दशमलव हो जाएगा, ये तो बड़ा प्यार से आ जा रहा है, फिर वही आ गया ना, यानी जहाँ से चले थे वहीं पर आ गए। इसका मतलब सही है। कोई भी आंसर पकड़ के आप जांच कर सकते हो, आंसर से उत्तर से क्वेश्चन आ जाना चाहिए, ये इसमें आप खुद ही कर सकते हो। हम सबके साथ हैं, अरे हम नहीं है सबके साथ, ये एक स्टूडेंट है, उनका नाम है, उनका क्या नाम है? हम सबके साथ हैं। लोग तो खुद ही पागल हो जाएंगे सुन सुन के। आइए ठीक है, इतना हो गया। तो इसमें ये दोनों टॉपिक आपके क्लियर हो गए, परसेंटेज का मान, प्रतिशत में बदलना, प्रतिशत का अर्थ और प्राप्तांक तथा पूर्णांक से प्रतिशत निकालना। साक्षी त्रिपाठी, आ रहा समझ में? ठीक है, ये लोग काफ़ी खुश हो जाते हैं अगर नाम बोला जाता है। यही तो मिलता है लाइव में, लाइव में और मिलता है क्या है, कोई डाउट थोड़ी बताया जाता है। चलिए एक बार मैं फिर से बता दूं, ये रेगुलर क्लास सप्ताह में तीन दिन होती है, रात के दस बजे से ग्यारह बजे तक, बाकी तीन दिन रिवीजन होता है। अगर आप सातों दिन पढ़ना चाहते हैं तो आप PVR study application download करके कोर्स को एनरोल कर सकते हैं, वहाँ पर सातों दिन पढ़ाया जाता है। क्वेश्चन है, यदि कोई छात्र, समझना, सात सौ के पूर्णांक में चार सौ बीस मार्क्स हासिल करता है, हासिल करता है तो प्रतिशत बताइए। प्राप्तांक को का प्रतिशत बताइए। इस पर चार पांच क्वेश्चन करेंगे। बताइए, आपने अक्सर बहुत सारी परीक्षाएं दिया होगा। सबसे पहले हाई स्कूल में ही प्रतिशत देखा जाता है, फलानवा का लड़कवा तो अस्सी परसेंट पाया है। अरे पहले के ज़माने में हम लोग से थोड़ा और पहले बड़ा मान होता था, कोई लड़कवा अगर लड़कियां पास हो जाए हाई स्कूल में ना फर्स्ट डिवीजन, बड़े बड़े गांव में चर्चा होती थी, भैया फलानवा बिटिया अस्सी परसेंट पाया है। आज के ज़माना में नाइन्टी नाइन परसेंट पाने वाले का भी कोनो मतलब, एकदम खिचड़ी कर दी, समझ रहे हो ना।
तो <clears throat> हम्म इसमें सबसे पहला आंसर आया है नेहा मिश्रा जी का, अनुपम मौर्य जी का भी आया है और मानवेंद्र सिंह। ठीक है। यदि कोई छात्र 700 के पूर्णांक से 420 नंबर हासिल करता है तो प्राप्तांक का परसेंटेज बताना है। आइए मैं देखता हूं और आपको दिखाता हूं। देखिए इसका एक सूत्र आप मान लीजिए, प्रतिशत बराबर प्राप्तांक, प्राप्तांक को इंग्लिश में ऑब्टेंड मार्क्स बोलते हैं, इंटू हंड्रेड और बटा पूर्णांक। ये आप फार्मूला याद रखिएगा, अभी ये और भी बहुत जगह काम आएगा। ठीक है। अब प्राप्तांक 420 है और 100, पूर्णांक सात डबल जीरो है। एक शून्य से एक शून्य क्लियर, एक शून्य से एक शून्य, सात से इनको काट दीजिए, सात छंग बयालीस जीरो, साठ परसेंट जो बता रहा है उसका सही है। कितना है? साठ परसेंट। बहुत अच्छा से पढ़ाते हैं जी, बहुत बहुत धन्यवाद जो आप लोग हमें समझ सक रहे हैं कम से कम, तो दुनिया वाले मुझे समझते कहाँ है ना। चलिए तो ये हो गया, सभी कर लिए। ईमानदारी से बताइएगा, दिल पे हाथ रख के, कितने लोगों का सही था? झूठ नहीं बोलना, झूठ बोले कौआ काटे। आइए देखिए ये हो जाएगा ना। तो अब क्या करना है, कुछ एक आध दो और ट्राई कर लीजिए। आ, एक और देख लीजिए, अगर ये पूर्णांक 800 नंबर कर दिया जाए और ये चचा कोरोना के टाइम में गड़बड़ा गए हैं और गड़बड़ाने के चक्कर में 680 नंबर पा गए। हाँ, कोरोना बैच वाले वैसे ज़्यादा नंबर पाए हैं। आप बताइए कितना परसेंट आएगा, कितना परसेंट आएगा बोलिए। देखिए मान वैसे ही रखना है जैसे जैसे आपने किया था, सिर्फ आपको कैलकुलेशन आनी चाहिए, थोड़ा सा बुद्धि दौड़ाइए, दिमाग का घोड़ा दौड़ाइए, आंसर पाइए। आ, मैं सर का नाम रोशन करूंगा। बहुत अच्छा पांडे जी, वेरी गुड। आप ही जैसे शिकारी तो मैं खोज रहा था, बाकी ये गदैया गोल वालों को तो मेरा मन नहीं करता है इनको पढ़ाने का, सच्ची बता रहा हूँ। ममता शर्मा, हम जो पढ़ाते हैं वो मुझे अच्छे से समझ में आ जाता है, हमारी कोशिश भी तो यही होती है। चलिए ठीक है, प्राप्तांक 680 है इंटू हंड्रेड, पूर्णांक था 800, एक जीरो से एक जीरो, मतलब दो दो जीरो नीचे ऊपर से काट दिया। ठीक है, अब 8 से इनको काटना है, भैया 8 से कट जाएगा क्या? आठ अठाई चौंसठ, आठ अठे चौंसठ, आठ पंचे चालीस, एट्टी फाइव परसेंट, पचासी परसेंट।
आया समझ में? अच्छा ये बात बताइए, तो बात बताओ तुम यादों में मरते हो मैं नहीं पूछूंगा, लाइक काहे नहीं कर रहे हो ये बताओ। क्लास काहे नहीं लाइक कर रहे हो आप लोग भाई? हम्म, सभी जल्दी से क्लास को लाइक करिए। एक एक जब तक छात्र लाइक नहीं करेगा मैं आगे नहीं बोलूँगा, नहीं बोलूँगा ही नहीं मैं। चलिए ठीक है। आ, कुछ लोग दो बार कर रहे हैं तो भाई दो बार मत करिए, एक ही बार करना है, दो बार नहीं, एक ही बार करना है, हाईलाइट हो जाएगा अगर आप लाइक कर देंगे तो। आ, ये देखिए अलग तरह से है थोड़ा सा, ये पॉइंट में नंबर पाया है। आप बताइए, आप बताइए, ये पॉइंट में है 450.8, बताइए। देखिए क्लास को पूरा एंड तक देखिएगा, अगर आपको सीखना है तो क्लास छोड़ के नहीं जाना है, हाँ सीखना है तो क्लास छोड़ के नहीं जाना है, ठीक है। चलिए, प्राप्तांक है 450.8, याद रहे इसको दशमलव में लगाना है, इंटू हंड्रेड, अरे हंड्रेड कहाँ से आ गया, हाँ ठीक, ओके। प्राप्तांक 800 है, क्या ये आसानी से आ जाएगा? साक्षी त्रिपाठी, ठीक है, आ, बहुत अच्छे। आइए दो जीरो से दो जीरो कट जाएगा, इनका हिसाब इधर करेंगे, हल कर लीजिए। ऊपर एक दशमलव है तो नीचे एक जीरो आप बढ़ा सकते हो। इनका कैलकुलेशन करिए, ये दशमलव में आएगा, जो भी आएगा समथिंग पॉइंट में आएगा। आ, अक्सर लोग 56.35 बोल रहे हैं। ए चाचा लोग एक चीज़ सुन ला।
इसको कभी भी छप्पन दशमलव पैंतीस परसेंट नहीं बोलना। छप्पन दशमलव पैंतीस परसेंट बोलोगे तो लोग कहेंगे पढ़े लिखे नहीं हो, लिखे पढ़े हो। इसको छप्पन दशमलव तीन पाँच परसेंट बोलेंगे, fifty six point three five percent, क्योंकि ये पैंतीस नहीं है वास्तव में, ये एक से भी कम है, ये एक से भी कम है, तो आप इसे पैंतीस नहीं बोल सकते। ये थोड़ा और सिखा दे रहा हूँ यहाँ। तो इसको छप्पन दशमलव तीन पाँच परसेंट बोलना, कहीं भी अगर कुछ बताना होगा इस तरह का रहेगा तो ये मत बोलना कि हम छप्पन दशमलव पैंतीस परसेंट पाए। हम्म, ठीक है, इनको हल कैसे करेंगे देखिए, आठ से कटेगा क्या ये? आठ पंचे चालीस, बचेगा पाँच, नहीं कटेगा ये, सीधी सी बात है, ये कटेगा नहीं, दशमलव में आएगा। आप लोग हल कर लीजिए। फिफ्टी सिक्स पॉइंट थ्री फाइव सब बोल रहे हैं, मैं भी वही लिख देता हूँ, जाने दीजिए, कौन फालतू जहमत ले। हल करना है बस, अब उसमें क्या बताऊँ, कैलकुलेशन ही तो करना था। समझ में आया ना? हम्म, मंजीत यादव, मंजीत जी आएगा, कोशिश करना पड़ता है ना, पढ़ना पड़ता है थोड़ा बहुत। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब ये टॉपिक भी मुझे लगता है कि हो गया, लेकिन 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 आइए आइए हम जहां ले चलना चाहते हैं वहां चलिए। ये बताइए कि संख्या आठ, संख्या आठ जो है वो चौंसठ का कितना परसेंट है बताइए। जैसे मान लीजिए कि आपके पास चौंसठ रुपए थे, चौंसठ रुपए थे और हमने कहा कि बाबू भैया हमका आठ रुपए दे दो, और आपने दे दिया, थोड़ा दरिया दिली दिखाई, तो ये बताइए कि कितना परसेंट दे दिया हमें, बताइए। बस तीन लोग बचे हैं आपकी हंड्रेड परसेंट कंप्लीट, हंड्रेड बच्चे कंप्लीट होने में मात्र तीन लोगों की कमी है। आ जाओ प्रभु, कहीं से आ जाओ, आ जाओ। हाँ, झूठा ही सही, पल भर के लिए कोई हमें। आइए देखिए क्वेश्चन क्या है, संख्या आठ चौंसठ का कितना परसेंट है। आ, सबसे पहला जवाब आया है मानवेंद्र सिंह का, आ, साक्षी त्रिपाठी का भी आ गया है, और अनामिका कुमारी, कृष्णा, शालिनी मिश्रा। आंसर कैसे आया? आंसर पैदल ही आया है, कोरोना लगा है, गाड़ी वाड़ी नहीं चल रही ना इसलिए। और मैं क्या बताऊं इनको, सब कुछ तो लाइव दिख रहा है, इसमें मैं कुछ ऐसा तो कर नहीं रहा हूं कि जो मैं छुपा ले रहा हूं चुप्पे से। लाइव स्ट्रीमिंग की यही गड़बड़ी है, रुकती नहीं बीच में, एडिटिंग वेडिटिंग नहीं हो पाता है।
देखिए कह रहा है कि संख्या जो आठ है वो चौंसठ का कितना परसेंट है। हम ये मानते हैं क्या ये प्राप्तांक है और ये पूर्णांक है, हमें परसेंटेज निकालना है। अभी मैंने सूत्र बताया था, प्राप्तांक को सौ से गुणा करना है और पूर्णांक से भाग देना है, ये तो करना था। हम्म नहीं गरीबी है, डस्टर नहीं। आठ एक कम आठ, आठ अठाई चौंसठ, ठीक है। तो कितना आ गया ये, इसको भी हल कर लीजिए आप। आ, चार से काटेंगे पच्चीस आएगा, चार दूना आठ, फाइनल में ट्वेल्व पॉइंट फाइव परसेंट है, यानी साढ़े बारह परसेंट है। कितना है? साढ़े बारह परसेंट, समझ रहे हो ना? हम्म गॉड ऑफ वर्स, क्या कहें आप, मेरे पास शब्द नहीं है आपकी तारीफ के लिए। चलिए कल तक मंगा लूँगा मैं नए नए शब्द, फिर आपकी तारीफ करूँगा। आइए अगला है कि संख्या सेवेंटी टू, ये सात सौ अट्ठाईस का कितना परसेंट है, बताइए, जल्दी बताइए। क्रेजी विशाल, रोशनी कुमारी, दिव्या, संस्कृति, सॉरी सॉरी संस्कारी गर्ल। देखिए इसमें बहुत अच्छे अच्छे नाम है, संस्कारी girl, beautiful girl, bad boy और क्यूच, क्रेजी, क्यूट, मतलब नाम ही बोलो ना तो आत्मा खुश हो जाती है, दिल दुखी हो जाता है। देखिए इसको भी वैसे ही करेंगे, जो नंबर दिया है आपको उसको हंड्रेड से मल्टीपल, पूर्णांक से भाग करेंगे, सात सौ अट्ठाईस। चलिए कैसे होगा ये जरा सोचिए, कैलकुलेशन करना है भाई। अगर एक चीज करते इसमें हम सात सौ बीस कर देते तो आसान हो जाता, सात सौ बीस कर देते तो आसान हो जाता, लेकिन हम आसान नहीं करने वाले हैं। ये सात सौ अट्ठाईस है, हम इसको ऐसे ही रहने देंगे। कोई बताएगा कोई उपाय इसमें? हाँ, किससे कटेगा भाई ये? आठ से कट जाएगा ना। चलिए आठ से ट्राई करते हैं। आठ अठाई आठ नौ बहत्तर, ये आठ नौ बहत्तर, आठ इक्कम आठ, ये आ जाएगा नौ सौ, ए नौ सौ, हाँ सही है, नाइन्टी वन। भाग दे लीजिए फिर बताइए। पहले का वीडियो देखे और हम तो ओल्ड हो गए। अरे वाह, मतलब बियाह न गौन हम ओल्ड हो गए पहले, कमाल है भाई। ऐसा ना करो। अरे कल परसों में छत पे गए थे हम लोग उस दिन, तो एक लड़का का पतंग अटक गई थी, तो कह रहा अंकल जी अंकल जी वो पतंग दे दीजिए।
मुझे अंदर से तो अजीब टाइप का लगा। फिर हमारा एक दोस्त था, कह रहा अरे यार आप तो अंकल बन गए। मैं कहा भाई हाँ उम्र हो गई है शायद, अभी इनकी मम्मी की उम्र से ज़्यादा नहीं है, फिर भी अंकल जी बोल रहे हैं। ये हो गया, इसको भाग तो आप लोग कर लेंगे, कितना आएगा भाई? हम्म आइए करी के दिखा देते हैं। नौ सौ नाइन्टी वन का भाग करना है, वन टाइम जाएगा अगर तो ज़्यादा हो जाएगा मुझे लगता है। हम्म पूरे पूरे में जाएगा, नौ बार जाएगा, नौ एक कम नौ, नौ नौ इक्यासी, कितना जाएगा? नौ एक कम नौ, नौ नौ इक्यासी। अगर दस बार ले जाएंगे तो नौ सौ दस हो जाएगा, ज़्यादा हो जाएगा, तो नौ बार जाएगा, नौ एक कम नौ, नौ नौ इक्यासी, घटा लीजिए, दस में से नौ गया एक, अरे भाई ये कितना बचा, नौ, नौ में से एक गया आठ। ऊपर आप दशमलव बढ़ा लीजिए, पॉइंट में जा रहा है ना, हम्म चलिए दशमलव बढ़ाइए, जीरो उतारिए। अब ये नौ बार नहीं जाएगा, आठ बार जाएगा, और आठ एक कम आठ, आठ नौ बहत्तर। इसके आगे हम करेंगे भी नहीं, सिर्फ दो ही पॉइंट तक करेंगे, nine point eight percent something आएगा। देखो कितना लंबा चौड़ा हो गया, हम्म? कितना लंबा चौड़ा हो गया ना ये, है ना? कोई दिक्कत किसी को, कोई परेशानी? तो ये हो गया आपका, कमाल हो गया। चलो आगे। हम्म ये बताओ भैया, एक क्वेश्चन है, जरा दिल थाम के सुनना अच्छे से। हाँ सुन रहे हो ना? पहले सभी बोलिए हाँ सुन रहे हैं। सुनिए क्वेश्चन सुनिए, ये मैं पहले भी करवा चुका हूँ, लेकिन ये परीक्षा में पूछा गया, इसलिए मैं इसे जब भी पढ़ाता हूँ तब करवाता हूँ, क्योंकि ये लाइसेंस ही हो गया है, प्राइवेट नहीं रह गया, पेपर में आ गया एक बार। एक विद्यालय में 18% बालक चश्मा का प्रयोग करते हैं। ये आप लोगों की दिव्य दृष्टि से हमें दिखता है, लेकिन ये लगाते हैं आगे बहुत लाइट जलती है इसलिए। एक विद्यालय में 18% बालक चश्मा का प्रयोग करते हैं, ठीक है। यदि विद्यालय में कुल 250 लड़के हों तो कितने बालक चश्मा प्रयोग करते हैं भैया बताइए? एक विद्यालय में 18% बालक चश्मा लगाते हैं, तो अगर टोटल विद्यालय में 250 छात्र हैं तो कितने लोग चश्मा लगाते हैं भाई? हम्म? बता देना अगर दिल करेगा तो।
एक और बता दीजिए इसी में। आ, किस संख्या में 20 परसेंट का मान 50 है? ट्राई करिए फटाफट फटाफट। विकास सिंह बहुत अच्छे बहुत अच्छे। शालिनी सोनकर, मानवेंद्र, ठीक है। पैता एक परसेंटेज कौन लगा रहा है? पता नहीं कहाँ कहाँ से आ जाते हैं ये। अब धरती ग्रह से हैं कि कोई चंद्रमा से भी आया है? हम्म? आंसर में परसेंटेज नहीं लगेगा, बच्चा निकालना लड़का निकालना है। हाँ अरे मतलब निकालना नहीं, मतलब आंसर लाना है। 250 का 18 परसेंट, अठारह बटा सौ यही तो करना है। ये कट गया ना, पाँच से काट दो, पाँच दूना दस, पचम पच्चीस, दो नौ अठारह, पाँच नौ पैंतालीस, तो फोर्टी फाइव बालक। इसका आंसर ऐसे लिखेंगे, फोर्टी फाइव परसेंटेज लिख दोगे ना तो फिर सत्यानाश हो जाएगा, गलत। समझ रहे हो ना सभी? हाँ सभी को आ रहा समझ में ना? किसी को कोई दिक्कत, कोई परेशानी, कोई हैरानी नहीं? आगे बढ़ा जाए। चलिए, तो मुझे लगता है कि आप लोग कर लेंगे। पाँच सौ रुपये का बीस परसेंट वही होगा जितना सात सौ रुपये का तीस परसेंट होगा। हम्म? ये सवाल थोड़ा बड़ा है, यहाँ पे लिखने लायक नहीं है, अभी लिखूंगा तो टाइम लग जाएगा। 120 को कितने प्रतिशत कम किया जाए कि 90 रह जाए, ये बताइए। ये सही है। 120 को कितना प्रतिशत कम किया जाए, कम करें कि 90 बचे। सवाल है ये, वही सवाल है लेकिन घुमा घुमा के। 120 को कितना परसेंट कम करें कि 90 बचे। देखिए कुछ लोग कह रहे हैं हमारा व्हाट्सएप ग्रुप, तो उनको मैं बहुत बहुत वेलकम करता हूं। और कमेंट बॉक्स में मैं टेलीग्राम चैनल की लिंक दे दे रहा हूं बबुआ, ठीक है भैया। आप सभी व्हाट्सएप पे नहीं, व्हाट्सएप पे दो सौ छप्पन लोग जुड़ते हैं, हमारे यहाँ दो लाख छप्पन हज़ार से ज़्यादा बच्चे हैं, तो हम टेलीग्राम पे जोड़ते हैं, ठीक है। Telegram channel का लिंक दे दे रहा हूँ, ज्वाइन कर लीजिए, ठीक है। आंसर बताइए, फिलहाल मैं लिंक दे दे रहा हूँ। 108 कोई बता रहा है, कोई 60 बता रहा है, प्रीति यादव बता रही पैंतालीस परसेंट।
बताइए, जल्दी करिए फटाफट। देखिए वो क्वेश्चन जो बड़े वाले हैं उनको टाइपिंग करवा के लेके आएंगे तब बताएंगे, आ, क्योंकि यहाँ लिखेंगे तो टाइम ज़्यादा लग जाएगा। बड़े क्वेश्चन को हम प्रिंट करवा के लाएंगे तब स्क्रीन पे दिखा देंगे। सभी टेलीग्राम ज्वाइन कर लीजिए, लिंक मैं दे दिया हूँ, जाके ज्वाइन करके फिर आ जाओ। टेलीग्राम पे सारी क्लास की लिंक भेजी जाती है जितनी चलती है सब कंप्लीट, ठीक है। जिनको नोटिफिकेशन चाहिए दी गई लिंक पे क्लिक करके टेलीग्राम ज्वाइन कर लें। देखिए सीधी सी बात यह है, हम कैसे करेंगे, कह रहा है 120 को कितना परसेंट कम कर दें कि 90 बचे। हम मान लेते हैं कि 120 को कुछ परसेंट कम कर दें, कितना, कुछ भी मान लो। इसको करने का दो तरीका है। पहला तरीका तो ये है कि 120 को आ, कितना कम करें कि 90 बचे, तो हमें पता है कि 30 कम करेंगे। हाँ, एक तरीका तो ये है 30 कम करेंगे, तो 30 कम करेंगे तो ये निकाल लो कि जो 30 है 120 का कितना परसेंट है, जो 30 है वो 120 का कितना परसेंट है। तो ये निकालने का तरीका है कि 30 गुणा 100 हटा नीचे 120, 0 से 0, ये 4 आया, काट दो 25, 25% कितना आएगा, 25% ना। क्यों भैया सही जा रहा है कि नहीं? एक जीरो से एक जीरो कट गया, तीन से कटा तीन चौक बारह, चार से काट दिया पच्चीस, पच्चीस परसेंट आएगा। ये सब पचहत्तर कहाँ से बता रहे हैं? आरती का चौबीस आ रहा है, शालिनी सोनकर, आ, ये कौन सा क्वेश्चन है? अच्छा पीछे है ये। आ, पलक मिश्रा, ठीक है, ओके, हो गया इतना डन। देखिए कुछ लोग डस्टर के पीछे पड़े हैं। ए चाचा सुनो, डस्टर ना पचास रुपये का डस्टर चार दिन में ख़राब हो जाता है। कपड़ा है ना, इसको धुलो मिटाओ, धुलो मिटाओ, दस रुपये का रुमाल ना दस महीना चल जाती है, समझ रहे हो? थोड़ा बुद्धि भी लगाओ, डिस्टर्ब ना करो। चलो इतना हो गया ना, इसमें कोई दिक्कत नहीं। देखो मैं इनको क्या बताऊं, मतलब क्या कहूँ, कहूँ ही तो क्या कहूँ, इनको कुछ गंदा बोल दूँ तब भी नहीं अच्छा, अच्छा बोल दूँ तब तो अच्छा है ही नहीं, जाने दो चलो। तो ये सभी समझ गए? हम्म हम्म ठीक है। आगे ये बताइए, राकेश ने अपनी परीक्षा में पैंसठ परसेंट अंक हासिल किए। कितना? पैंसठ परसेंट। यदि पूर्णांक पाँच सौ रहा हो तो बताइए कि राकेश को कितना नंबर मिला, बताइए।
राकेश ने परीक्षा में 65 परसेंट मार्क्स हासिल किए हैं। यदि पूर्णांक 500 रहा है तो बताइए कि बताइए कि राकेश को कितना नंबर मिला? श्वेता कुमारी, ठीक है। कुछ लोग कह रहे हैं इतनी रात को क्लास चला रहे हैं, क्या है रात में तुमको कहाँ ड्यूटी करने जाना है? अरे ये उस उत्तर परसेंटेज में नहीं आएगा, हाँ, इसमें आंसर परसेंटेज में नहीं आएगा, ठीक है। 403 कोई बता रहा है, कोई 355 बता रहा है, कोई 13 बता रहा है। कोशिश कर लीजिए अपनी अपनी तरफ से। मुझे लगता है कि आज का टाइम ओवर हो गया का क्या चल रहा है आज का क्लास का टाइम मुझे लगता है कि हो गया है ओवर। हम्म, और इस तरह से आप लोग कर लेंगे, मुझे नहीं लगता इसमें ज़्यादा कुछ है, इसमें ज़्यादा कुछ है नहीं। ट्वेंटी फोर पॉइंट फाइव परसेंटेज को दशमलव में बदलिए, बताइए ट्वेंटी फोर पॉइंट फाइव परसेंट इसका मान बताइए, ट्राई करिए। सत्रह दशमलव पाँच परसेंट, फोर्टी फाइव परसेंट मान बताइए, कर लेंगे ना? शिल्पा केसरवानी, दस मिनट है सर प्लीज। अच्छा दस मिनट है, फटाफट बताइए। चलिए देखिए ये क्लास पैंतालीस मिनट की होती है ईमानदारी से, दस बजे से दस बजकर पैंतालीस मिनट तक। अगर आप लोग बच्चों की संख्या सौ के प्लस करिए, एक सौ बीस बच्चे या डेढ़ सौ दो सौ बच्चे जुड़े तो हम इस क्लास को एक से डेढ़ घंटा पढ़ा देंगे। लेकिन आप लोग क्लास शेयर नहीं करते, सभी लोग। कुछ ऐसे हैं जिनकी वजह से क्लास चल रही है वो शेयर करते हैं, लाइक भी करते हैं। कुछ ऐसे हैं वो जलन के मारा नहीं शेयर करते हैं, नहीं तो फलनिया पढ़ लेगी तो हमसे तेज हो जाएगी, हाँ तो हमारा तो कुछ होगा ही नहीं भाई। अगला पढ़ेगा ना तभी आपका विकास होने वाला है। आप ये समझ लीजिए कि आप बहुत पढ़े लिखे हैं, हाँ बहुत पढ़े लिखे हैं, बहुत बड़ी जॉब पा गए या बहुत बड़ा आप बिजनेस कर रहे हैं। आपके अगल बगल खूब भिखारी टाइप के लोग हैं जो ना पढ़े लिखे हैं, अशिक्षित टाइप के लोग हैं, बेरोजगार टाइप के लोग हैं, मतलब गंवार टाइप के हैं अगल बगल, ठीक है, गुंडा बदमाश हो गए तो आपका जीना मुश्किल कर देंगे, समझ रहे हैं ना। इसलिए अपने साथ साथ पड़ोसी का भी विकास होना चाहिए, तभी खुश रहेंगे। अगर पड़ोसी के घर में हमेशा गड़बड़ मचा है ना, आप पड़ोसी के बगल में रह के खुश नहीं रह पाएंगे। इसलिए अपने को भी आगे बढ़ाएं, साथ साथ में अगले को भी बढ़ाने की कोशिश करें। इस बात को याद रखें।
समझ रहे हैं ना? अगर आपके यहाँ कार है, आपके यहाँ ट्रक है, बड़े बड़े गाड़ियाँ हैं, आपके पड़ोसी के यहाँ साइकिलें हैं, तो आपका रास्ता रून देगा, कहेगा भाई एक ही मत जाओ, हमारा तो ज़रूरत ही नहीं है। हाँ, समझ रहे हो? लेकिन अगर उसके पास भी है तो उसको भी गर्ज लगेगी भाई हाँ मुझे भी जाना है। बराबर रहेगा ना तो खुशी रहेंगे। इसलिए क्लास को शेयर किया करें कि आप आगे बढ़ेंगे तो आपका साथी भी आगे बढ़ना चाहिए। इस जलन से ना करें कि वो आगे हो जाएगा, हम पीछे हो जाएंगे। चलते हैं फिर, आज के लिए इतना ही। बहुत बहुत धन्यवाद आप सभी को। एक बार फिर से pvrstudy की तरफ से आप सभी को गणतंत्र दिवस की ढेर सारी शुभकामनाएं। कन्हैया लाल यादव जी बताइए क्या कह रहे हैं आप? क्लास के बारे में किसी को कुछ कहना है तो बताइए। अगर आप हंड्रेड प्लस बच्चे देंगे तो हम ये क्लास एक घंटे से ऊपर पढ़ाएंगे। सौ प्लस बच्चे होने चाहिए, सौ से कम नहीं होने चाहिए। चाहे आपके घर में दो मोबाइल है तो आप दोनों में चलाइए, तीन डिवाइस है तीनों में चलाइए, जितने डिवाइस हैं सब में चलाइए, मम्मी पापा भैया दीदी भाभी और आपकी वो वाली वो वाला सबके में। सौ प्लस दिखना चाहिए बस। Good night Sapna Mishra ji, good night Neha Mishra, good night Sapna Rathore, Manjeet Yadav good night, good night Bhagwati gamer. क्या बोल दिया मैंने। चलते हैं फिर, बहुत बहुत धन्यवाद आप सभी को दिल से, थैंक यू। मिलेंगे फिर कल रात के दस बजे रिवीजन होगा। अगले मंडे को अगली क्लास होगी रेगुलर।